अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिशाद। तो दोस्तों, Xiaomi के तरफ से कुछ नए सिस्टम एप्लीकेशन का अपडेट आया है, तो आइए देख लेते हैं। तो सबसे पहले अगर आप सेटिंग्स ऑप्शन पे जाओगे, उसके बाद सिस्टम ऐप अपडेटर ऑप्शन में जाओगे तो यहाँ पर आपको चार अपडेट देखने को मिलेगा। पहले तो मी अकाउंट का, उसके बाद सिक्योरिटी एप्लीकेशन का, Mi media editor and wallpaper carousel का। तो यहाँ पर अगर हम सिक्योरिटी एप्लीकेशन में जाएंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सिक्योरिटी एप्लीकेशन 6.2.0 का अपडेट देखने को मिला है, तो हम इसे अपडेट करेंगे। तो सिक्स पॉइंट टू पॉइंट ज़ीरो से अब सेवन पॉइंट ज़ीरो पॉइंट फोर का अपडेट आपको देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो देखते हैं इसमें अपडेट होने के बाद हमें क्या-क्या नया फीचर्स देखने को मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पर आ, दो ही आ, फीचर्स के बारे में इंफॉर्मेशन दिया गया है एज it is, जैसे कि आप लोग जानते ही हो, fix known bug and improve overall performance. तो यहाँ पर यही इंफॉर्मेशन दिया गया है इसके चेंजेस के बारे में। तो ये अपडेट होने के बाद और क्या-क्या चेंजेस आया है वो भी हम देखेंगे। तो जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इस अपडेट का अपडेट मतलब कि ऐप का वर्जन है 6.2.0। तो अपडेट होने के बाद ये सेवन, सेवन वर्जन में जाएगा, मतलब कि सेवन पॉइंट, सेवन पॉइंट ज़ीरो पॉइंट फोर। तो देखते हैं इसमें हमें क्या देखने को मिलता है। तो अपडेट ऑलमोस्ट कंप्लीट होने ही वाला है। इसके अलावा यहाँ पर आपको मीडिया का ऑप्शन देखने को मिलता है, आ, मीडिया एडिटर का। इसमें आपको optimize the performance of gallery editor, fixed problem and improve the user experience, यही कुछ चेंजेस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। तो सिक्योरिटी एप्लीकेशन अपडेट हो चुका है, तो देख लेते हैं इसमें क्या चेंजेस है। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो अपडेट होने के बाद भी यहाँ पर एज it is कोई बहुत बड़ा चेंजेस हमें देखने को नहीं मिला है। यहाँ पर पहले जैसे ही आपको सब कुछ देखने को मिलता है। प्राइवेसी पहले ही आपको देखने को मिलता था इस तरीके का। इसके बाद यहाँ पर ब्लॉक, ब्लॉक लिस्ट ये भी पहले था, गेम टर्बो पहले था, हाइड गेम टर्बो, सब कुछ यहाँ पर आपको पहले जैसे ही देखने को मिल रहा है। डीप क्लीन में अगर आप जाओगे तो वो भी आपको इस तरीके का ही देखने को मिलता है। बूस्ट पे जाओगे तो इसका एनिमेशन वगैरह सब कुछ पहले जैसा ही है, यहाँ पर कोई भी चेंजेस आपको देखने को नहीं मिल रहा है। इसके अलावा अगर आप ये सभी जो आ, मतलब कि अपडेट आया है ये सबको आप चाहो तो अपडेट कर सकते हो। तो यही कुछ चेंजेस आपको इस अपडेट में देखने को मिला है।